सभी मीन राशि के दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। उत्सुकता तो हो रही होगी कि आखिर क्या होगा, कैसा व्यतीत होगा ये सितंबर का महीना, और होनी भी चाहिए, क्योंकि जब भी नया महीना आता है तो हमारे जीवन में एक नया मैसेज छोड़ छोड़ता ही है। अगर कुछ अच्छा होता है तो हमें हमेशा के लिए याद रहता है, कुछ बुरा होता है तो भी हम उसको भूलते नहीं हैं, हमेशा याद रखते हैं कि इस महीने हमारे साथ ऐसा हुआ था। ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है, केवल समझने वाला हो, समझाने वाला अच्छा हो। और मैं तो यही प्रभु से कामना करता हूं कि इस सितंबर 2023 में ऐसी मेमोरीज आपके साथ में रहें जो आपको काफ़ी सपोर्ट कर सकें। तो दोस्तों, वीडियो बड़ी महत्वपूर्ण है, पूरी सुनना, क्योंकि मीन राशि के स्वामी ग्रह देवगुरु बृहस्पति और गुरुदेव ही इस महीने आपके भाग्य के विधाता भी हैं, आपके धन के भी विधाता हैं, कर्म के भी विधाता हैं। और इसके अलावा मंगल ग्रह आपकी पत्रिका में आपको कष्ट से निकालने की भूमिका में रहेंगे, क्योंकि मंगल आपकी राशि को देख रहे हैं इस पूरे महीने सप्तम दृष्टि से। सूर्य जरूर कमजोर हैं, पर शुरुआती दौर में कमजोर हैं। उसके बाद एक ऐसा पर्टिकुलर स्थान है जहां आपके लिए सूर्य और मंगल मिलकर के तनाव देंगे। आपको डिस्प्ले में Kundli नजर आ रही होगी और उस डिस्प्ले की Kundli में स्पष्ट रूप से आप देख पा रहे हैं कि जहां 12 नंबर लिखा है वो है मीन राशि और उसके स्वामी ग्रह हैं देवगुरु बृहस्पति, और गुरु महाराज वो जो घर है वो मान सम्मान का है। जहां लिखा है 3 नंबर वो है मिथुन राशि और उसके स्वामी ग्रह हैं बुध, और वो खाना है सुख साधन का, प्रॉपर्टी वाहन का, ज़मीन जायदाद का। जहां आप लिखा देख रहे हैं 8 नंबर वो है वृश्चिक राशि और उसके स्वामी ग्रह हैं मंगल ग्रह और वो खाना है भाग्य का। तो ऐसे अलग-अलग स्थान, अलग-अलग दायित्व, जिम्मेदारी, हमारा जीवन प्रभावित होता है। अब यहाँ पर सबसे पहले मान सम्मान की बात करना चाहूँगा। इस घर की जिम्मेदारी स्वयं देवगुरु बृहस्पति के पास है और गुरु महाराज आपके पैसे पर बैठे हैं, धन के घर पर बैठे हैं, तो धन धान्य से आपको परिपूर्ण करेंगे।
इस घर में बैठ करके परिवार का भी सुख देंगे, आपके व्यक्तित्व को भी निखारेंगे, आपको राजनीति में आगे लेकर के जाएंगे और साथ में अगर आप ग्रेजुएशन तक की शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो आपको विशेष फल भी देंगे। और इसके अलावा ये आपको जो आपकी न्यूनतम आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति करने का भी काम करेंगे। दोस्तों, महत्वपूर्ण फल है, बहुत गहराई के साथ में समझना जो बातें मैंने आपको बोली हैं। बात करूंगा छोटे भाई बहनों के, मित्रगणों की, सगे संबंधियों की। कहने को तो इस दुनिया में सब अपने हैं और दूसरा पहलू देखें तो कोई अपना नहीं है। अकेले आए थे, निवस्त्र आए थे, अकेले जाएंगे, सब यहीं छोड़ जाएंगे। रिश्ते नाते, दोस्त यार, भाई बहन, ये सब की परख हो जाती है बुरे वक्त में। खून के रिश्ते ही रिश्ते नहीं होते। अगर कोई व्यक्ति मुसीबत के समय में आपके भाई बहन से ज़्यादा आपके साथ खड़ा है, हाथ पकड़ के खड़ा है, हाथ थामे हुए बैठा है, तो समझ लीजिए वही आपका सगा भाई है, वही आपकी सगी बहन है। दोस्तों, छोटे भाई बहन, मित्रगण, सगे संबंधी बहुत महत्व रखते हैं और इस घर का दायित्व शुक्र के पास है। संतुलित रिश्ता रहेगा, तनाव रहेंगे, मनमुटाव रहेंगे, पर बहुत ज़्यादा नहीं, व्यापक नहीं, बैलेंस स्थिति बनती हुई नजर आ रही है। इसी प्रकार से प्रॉपर्टी, जमीन जायदाद से संबंधित कार्य क्रय विक्रय करना चाहते हैं तो मैं सलाह नहीं दूंगा। अभी मैं लगभग आपसे एक महीने तक तो बिल्कुल भी ये सलाह नहीं दूंगा कि आप ऐसा कुछ भी करिए, क्योंकि प्लेसमेंट ही ऐसी हो रखी है, बैठे ही ऐसी जगहें जहाँ पर मैं आपसे कह ही नहीं सकता। हाँ, मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर आपकी ये बहुत ज़्यादा प्रबल इच्छा है तो इस इच्छा की पूर्ति ज़रूर आपकी हो जाएगी एक अक्टूबर के बाद। इसलिए सितंबर का महीना एकदम शांति से प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई काम नहीं करना। यदि मैं आपसे बात करूं माँ के स्वास्थ्य की, तो वो भी मुझे वीक नज़र आ रहा है। माँ का स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा। राजनीति में कोई दायित्व तो आपको मिल सकता है।
आपके बच्चे, इस घर में शुक्र बैठा है, आपके कंपटीशन के घर में शुक्र बैठा है, आपके पेट पर शुक्र बैठा है, आपके बौद्धिक स्तर पर शुक्र बैठा है और शुक्र 4 सितंबर को मार्गी हो जाएगा, सीधा चलने लगेगा। तो फिर ये इसकी जो चाल होगी, इसका प्रभाव आपके जीवन में नीतिवान तरीके से प्राप्त होगा, यानी कि आप दिमाग से खेलोगे, यानी कि आपका जो काम करने का तरीका रहेगा वो बड़ा प्रभावशाली रहेगा, शास्त्र सम्मत रहेगा, काम निकालने की कला आप में देखने को मिलेगी। स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है, शत्रु पक्ष से भी सावधान रहना है, रोग चोट दुर्घटना मुकदमेबाजी से भी बचना है, गाड़ी धीमी गति से चलानी है, पेट आँख हृदय हड्डियों का ध्यान रखना है, क्योंकि इस घर में सूर्य बुध की युति बनी हुई है। और विशेष रूप से कहूँगा 17 सितंबर तक तो बहुत ध्यान रखना है, उसके बाद तो बेटर की तरफ ग्रह आपके चले जाएंगे। इसी प्रकार से आपका दाम्पत्य जीवन, इस घर की जिम्मेदारी आ जाती है बुध ग्रह के पास। वो अपनी राशि से बारहवें है, मैरिज लाइफ को ख़राब करेगा। मंगलिक दोष बना हुआ है आपके मैरिज के घर में, तो वो, वो भी एक फैक्टर होता है, मैरिज घर को कमज़ोर करना, पीड़ा में लेकर के जाना। इसलिए क्रोध पर नियंत्रण करना, प्रेम संबंधों में खटास आ सकती है, व्यापारिक पार्टनर के साथ आपका पार्टनरशिप ब्रेक हो सकती है, बड़ी दूरी की यात्राएं, लंबी दूरी की यात्राएं करने से आपको बचना चाहिए। बात करूंगा आपके भाग्य की। इस स्थान की जिम्मेदारी मंगल के पास आ जाती है और मंगल खुद आपके सेवन्थ हाउस में बैठे हैं। मतलब काम बनेंगे, एफर्ट्स ज़्यादा रहेगा, क्योंकि है तो शत्रु का घर ना, मंगल जहाँ बैठे हैं वो कन्या राशि है, तो ऐसी स्थिति में मेहनत ज़्यादा कराते हैं और पिता के साथ आपका मतभेद बढ़ेगा और आपको बैक पेन की शिकायत, कमर में शिकायत बनती हुई नजर आ रही है, इस बात का भी ध्यान रखना होगा। बात करूंगा कैरियर की। गुरु के पास जिम्मेदारी है, पैसे पे बैठे हैं कैरियर को लेकर के और नवम दृष्टि से कैरियर को देख रहे हैं। जॉब वाले लोगों के लिए दिक्कत नहीं है, सरकारी नौकरी वालों के लिए दिक्कत नहीं है, आराम से मन लगा के काम करिए, ग्रह आपके लिए अच्छा है। इनफैक्ट धन धान्य की स्थिति मजबूत होगी। अगर बात करूं विदेशों से संबंधित जिन लोगों की पूरी इच्छा है उनके लिए ग्रह स्थिति अच्छी है और विशेष रूप से जो लोग शनि से रिलेटेड काम करते हैं, लोहे का, स्टील का, एल्यूमिनियम का, उड़द का, दालों का, नीलम का, ऐसी चीज़ों का, गैस का, पेट्रोल केमिकल्स का, माइनिंग का, कोयले का, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये है आपका फल। अगर आप भी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ या रत लेना चाहते हैं तो हमें संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे ज़्यादा चाहता हूँ, फिर आपके बीच में आऊँगा। नमस्कार।